लाश्पतनकर मुरादवाद में वाकि मशूर बुजूर के हजरत हाफिस सेद बाकर अल्मारूफ, हजरत पहलवान शाह साहम नक्षबंदी गादरी रह्मत अलहे के आस्ताने आलिया पर हर जुमिरात की तरह इस जुमिरात को भी यानि 24 रमजानुल मुबारक की शाम को कुल श सालत में, सलातो सलाम का नजराना पेश किया किया या दुमका उठा जमाना हुए गादिती तराना या नभी सलाम उलेका या रसूल सलाम उलेका या अमें सलाम उलेका आखिर में आस्ताने आलिया के सजद नशीन और ओल इंडिया खान का ही एक तमिशन के नाइब सदर हाफिस इफ्तिगार हुसें साबरी ने दूआ फर्माई और हाजरें ने आमीन आमीन के सदाएं बलंद की दूआ के बाद सभी हाजरें के लिए इफ्तार अल्लंगर का इहत आस्ताने आलिया के सजद नशीन हाफिस इफ्तिगार हुसें साबरी ने इस मौके पर बताया कि इमसाल 26 रमजान मुबारक यानि पहले जून को सनीचर के रोज रमजान शरीफ के 27 वी शब में आस्ताने आलिया पर पहली बार शबीना होगा जिसमें दर्गार हजरत पहलवाई शाह साहब रहमत अलह अलह में कायम मदर से सिर्फ फारिक शुदा हुफास पुराने पाक सुनाएंगे और तकरेबन दो बजे शब दूआ होगी दूआ के बाद सभी हादरे इनकी खिद्बत पे सहरी पेश की जाएगी हाफिज इफ्टगार हुसें साबरी ने बताया मतव बरतव का महीना है lei के जन बखास से मुस्तफिज हो chpakah मातव New 27 रुद मदर सवीने सभीन है की सभीने की सभीने की सभीना सुनकर पुरान के नूरानी फैद से सक्पीज हो मतलब 27 वे शब्राव में 26 रम्दान की रात मी तो क्या सहरी का भी इंपिजाम किया जाएगा इस और रात भर यहां सवेदारी जाएगी कुल किने हुपाद तकरीबान इसमें शिर्कत करेंगे लगबर यहां एक मुसल्ला यहां नीचे मस्चित में होगा और एक उपर सरकारी आली में उपर लगाया जागा और एक अंदर तीन मुसल्लूपे